यहाँ आप देख सकते हैं कि दो लड़के एक पत्थर उठाने की कोशिश कर रहे हैं। पहला लड़का पत्थर को आसानी से उठा लेता है और दूसरा बड़ी मुश्किल से पत्थर को हिला पाया है। इससे पता चलता है कि दूसरे लड़के के मुकाबले पहले लड़के में ज़्यादा पावर है। शायद आप सोच रहे हो कि ये पावर क्या होती है। जिस दर पर काम किया गया है, उसे पावर कहते हैं। किया गया काम इस्तेमाल की गई ऊर्जा के समतुल्य है। इसलिए पावर को इस्तेमाल की गई ऊर्जा की दर के रूप में भी परिभाषित किया जा सकता है। गर्मियों में आमतौर पर प्रत्येक राज्य में पावर की कमी होती है। इस मामले में पावर का क्या मतलब है? पावर वही दर है जिस पर काम किया गया है और वो दर जिस पर ऊर्जा इस्तेमाल की गई है। यहाँ पर जिस ऊर्जा की बात हम कर रहे हैं, वो इलेक्ट्रिकल ऊर्जा है। इलेक्ट्रिकल ऊर्जा की खपत की दर को खास तौर पर Electric Power कहा जाता है। यदि हम Electric Power का सूत्र बनाना चाहते हैं तो हम ये काम इसकी परिभाषा की सहायता से कर सकते हैं। Electric Power P, इलेक्ट्रिकल ऊर्जा W द्वारा किए गए काम को लिए गए समय T से विभाजित करने के बराबर है। Electric Power को Electric Power P को उसे इस्तेमाल करने में लिए गए समय T में इस्तेमाल की गई इलेक्ट्रिकल ऊर्जा के समतुल्य होने के तौर पर भी व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए पावर समय में किए गए काम के समतुल्य है और पावर समय में इस्तेमाल की गई ऊर्जा के समतुल्य है। Electric Power की एसआई इकाई वॉट है। जब करंट का एक एम्पियर एक वोल्ट के पोटेंशियल डिफरेंस पर चलाया जाता है, तब एक वॉट पावर इस्तेमाल की जाती है। इस तरह एक वॉट इज इक्वल टू एक वोल्ट गुणा एक एम्पियर, जो कि एक वोल्ट एम्पियर के बराबर है। छितरी गई इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को पावर को समय से गुणा करने के सूत्र से बताया जाता है। इसलिए जब एक सेकंड के लिए एक वॉट पावर इस्तेमाल की जाती है, तब एक जूल इलेक्ट्रिकल ऊर्जा की खपत होती है। एक वॉट पावर एक छोटी इकाई है। आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली इलेक्ट्रिकल ऊर्जा की गणना किलोवाट आवर में की जाती है। जब एक घंटे के लिए 1000 वॉट पावर इस्तेमाल की जाती है, तब इस्तेमाल की गई ऊर्जा एक किलोवाट आवर कहा जाता है। व्यावसायिक तौर पर एक किलोवाट आवर इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को एक इकाई कहा जाता है। इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को करंट I और रेजिस्टेंस R के गुणनफल के रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है। हम पावर को रेजिस्टेंस R पर V स्क्वायर वर्ग के सूत्र द्वारा भी व्यक्त कर सकते हैं।